चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। आज 22 मार्च है। सबसे पहला है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक report think tank Institute for Economics and Peace द्वारा जारी किया जाता है और इसमें पहले स्थान पे है अफगानिस्तान, भारत का स्थान तेरहवां है। पहले पे अफगानिस्तान, तेरहवें पे इंडिया। स्कोर है अफगानिस्तान का 8.822, 8.822 और इंडिया का है 7.175। पाकिस्तान छठे नंबर पे। इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि सबसे खतरनाक टेरर ग्रुप कौन सा है 2022 में, तो आईएस है। इस्लामिक स्टेट टोटल 1045 मौतें, 410 अटैक, 644 इंजर्ड। साउथ एशिया की बात करें तो इसमें अफगानिस्तान पहले नंबर पे ही है, पाकिस्तान छठे पे, इंडिया तीसरे नंबर पे आ जाता है, लेकिन ग्लोबल रैंकिंग में ये तेरह पे आता है। फिर श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान। नेक्स्ट हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956। मिताक्षरा स्कूल हिंदू कानून को हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम 1956 के रूप में संहिताबद्ध किया गया था, जो उत्तराधिकार और संपत्ति के उत्तराधिकार को नियंत्रित करता है, लेकिन कानूनी उत्तराधिकारी के रूप में केवल पुरुषों को ही मान्यता दी जाती थी इस अधिनियम के तहत। फिर इसमें संशोधन हुआ तो हिंदू उत्तराधिकार 2005, इसमें महिलाओं के लिए संपत्ति के विभाजन की मान्यता दी गई। बेटी को सहभागिता संपत्ति में समान अधिकार देनदारी दी, क्योंकि यदि वह पुत्र होता तो उसे वो हिस्सा संपत्ति का प्राप्त होता। तो ये था हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 2005।
NTPC RIL and Indian army के बीच एक एमओयू समझौता ज्ञापन हुआ है। NTPC रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड ने भारतीय सेना के साथ सेना प्रतिष्ठानों में हरित हाइड्रोजन परियोजना के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ है। ये क्या करेगी? इंडियन रेलवे के लिए हाइड्रोजन उपलब्ध कराएगी, रिन्यूएबल एनर्जी उपलब्ध कराएगी ताकि ग्लोबल वार्मिंग कम हो सके, प्रदूषण कम हो सके। अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप उत्तराखंड के देवस्थल नैनीताल में है, नैनीताल जिले में है, में एशिया के सबसे बड़े 4 मीटर अंतर्राष्ट्रीय लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? देवस्थल नैनीताल। आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान ने घोषणा की कि विश्व स्तरीय 4 मीटर International Liquid Telescope अब सुदूर एवं गहन आकाशीय अंतरिक्ष का पता लगाने के लिए तैयार है। तो आर्यभट्ट प्रेक्षण कहाँ पे है? ये भी देवस्थल उत्तराखंड में है। इसी परिषद में इसकी स्थापना हुई है। कहता है कि ये जो International Liquid Mirror Telescope है ये काम कैसे करता है? तो ये प्रकाश को एकत्रित एवं घनीभूत करके केंद्रित करने के लिए तरल पारे की एक पतली परत से बनी 4 मीटर व्यास के घूमने वाले दर्पण का उपयोग करता है। इसका मतलब जो उसमें मिरर होता है उसमें पारे का इस्तेमाल होता है। धात्विक तारा मरकरी कमरे के तापमान पर तरल रूप में होता है और साथ ही अत्यधिक परावर्तक भी होता है, इसलिए यह ऐसा दर्पण बनाने के लिए आदर्श रूप से अनुकूल है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट। आज के लिए इतना ही। डिस्क्रिप्शन में आपको वेब स्टोरी मिल जाएगी और लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। धन्यवाद।